दोस्तो दोस्ताना 2 की कास्टिंग पर इंडस्ट्री के साथ साथ सिनेमा प्रेमियों की भी नजर है हर कोई जाना चाहता कि आखरकार कार्तिकारियन की जगा कौन लेगा अब ट्रेड एनलिस्ट का कहना है कि कार्तिकारियन की जगा अक्षे कुमार ले रहे हैं अक्षे कुमार और करन जो हर पुराने दोस्त हैं कुछ समय पहले अक्षे कुमार ने उनके बैनर की गुड निवस के थी जो काफे हिट रही थी अब जब दोस्ताना 2 को लेकर क्राइसिस की सिच्वेशन खड़ी हुई है तो अक्षर कुमार ने अपनी दोस्ती नहीं भाई है कार्तिक को जगा वो भढ़ने को राजी हुए है हाला कि सिनेमा के जानकार इस कास्टिंग को अजीब हो गरीब मान रहे है उनका कहना जान जानवी कपूर के साथ अक्षर कुमार रूमैंटिक पेयर वाले केरेक्टर नहीं करेंगे देखा जा तो जहाans से खबर भी आ रहे है वहाँ से यह भी कहा जारा है कि अक्षर कुमार और जानवी कपूर भाई बेहन के रोल में होंगे ये प्लॉट भी सुनने में जरा अजीब से लग रहे हैं वो इसलिए कि अक्षर कुमार ओल्रेडी रक्षा बंदन कर रहे हैं उसमें भाई और बहन राकी के तिवार का प्लॉट है ऐसे में एक और भाई बहन की थीम वाली फिल्म अक्षर कुमार के इस बेस पर कर रहे हैं दो फिल्में एक ही थीम पर कैसे हो सकती है देखना दिल्चस्प होगा क्या करन जोहर और अक्षर कुमार की तरफ से ऐसा कोई सर्प्राइज आता है फिलाल तो धर्मा प्रोडक्शन के ओफिशिल भी इस बार में कुछ बात नहीं कर पा रहे है उनके पास भी अक्षर कुमार के फिल्म में होने की कोई ठोस जानकारी नहीं है रहा सवाल जानवी कपूर के सेम एज गुरुप की सारा अली खान का तो उनके साथ अक्षर कुमार के साथ अतरंगी रे में रोमेंटिकली पेर नहीं है अक्षर के बेहत करीबी लोगों ने बताया कि अतरंगी रे में उनका सारा अली खान के साथ लव इंट्रस्ट नहीं है वो इसमें सारा के पीता के रोल में है अक्षे उस एज की एक्ट्रेस के साथ इसी किस्म के रोल में प्रेफर भी कर रहे है वहला आपको क्या लगता है कि किस रोल में होंगे अक्षे कुमार अगर दोस्ताना टूम में आते हैं क्या वो लव इंट्रस्ट के तौर पर जानवी कपूर के साथ खड़े दिखेंगे मनलब कि क्या कैमिस्ट्री बन पाएगी उस तरह की या नहीं नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राज शेयर करें थैंक्यू सो मच एंट्रस्ट आड़े दोस्ताना टूम आपनी नहीं